प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आप सभी ने अभी मीडिया में भी दिखाया, टीवी पर भी हम देख रहे थे कि मुदा के जो चेयरमैन है कर्नाटक में, मुदा के चेयरमैन ने अभी-अभी इस्तीफा दिया है। चंद दिनों पहले siddaramaiah साहब जो कर्नाटक के सीएम हैं और हमें लगता है तुरंत इस्तीफा देना चाहिए, उन्होंने भी पेशकश की थी कि जो जमीन उन्हें आवंटित हुई थी मुआवजा के रूप में, उस जमीन को वो वापस करेंगे। तो एक प्लस एक मिलकर दो होता है। मुदा के चेयरमैन का इस्तीफा और जमीन वापस करने की जो पेशकश सीएम साहब की रही है कर्नाटक में, ये एक बात स्पष्ट करता है कि muda scam में सर से पांव तक कांग्रेस पार्टी के वहां के सबसे बड़े नेता siddaramaiah जी खुद लिप्त हैं। From head to toe Siddaramaiah, the chief minister of Karnataka, is embroiled in the muda scam. There is no doubt about it. आप सभी जानते हैं कि कल ईडी ने भी एक चार्जशीट फाइल किया है। केवल मुदा के चेयरमैन ने इस्तीफा दिया है ऐसा नहीं हुआ है, ईडी के चार्जशीट का भी इफेक्ट रहा है। ईडी के चार्जशीट में यह दावा किया गया है और सुनकर ही मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि इस प्रकार भी राजनीति होती है कि ये जो कर्नाटक में कर्नाटक महर्षि वाल्मीकि अनुसूचित जनजाति विकास निगम, हमारे अनुसूचित जाति के लोग और अनुसूचित जनजाति के लोगों के लिए, एससी एसटी वेलफेयर के लिए जो फंड है कर्नाटक में, that lies under the aegis of Maharshi Valmiki Anusuchit Janjati Vikas Nigam, उसके फंड में किस प्रकार से उसे डाइवर्ट करके आम चुनाव जो अभी 2024 में हुए थे, उस आम चुनाव में बेल्लारी लोकसभा में लगभग 7 लाख से अधिक लोगों को दो दो सौ रुपए करके बांटा गया है। In fact the ED's chargesheet categorically mentions that the money which was meant for the welfare of SC and the ST community, which was in the custody of the Maharshi Valmiki Board, which was in fact the money of the taxpayers, that was used for a political purpose by the Congress party. Congress ने 7 लाख वोटर्स को कांग्रेस को वोट देने के लिए दो दो सौ रुपए, किसी को 200, किसी को 300, किसी को 400, इस प्रकार से वहां बांटा है। They tried to influence the election of Bellary Lok Sabha seat. और आप सभी जानते हैं कि जहां तक ये muda scam का विषय है, इसमें जो लेखा अधीक्षक, द चीफ अकाउंटेंट जो मुदा के रहे थे, P Chandrashekhar, he had committed suicide, उन्होंने आत्महत्या की थी और जो उन्होंने सुसाइड नोट छोड़ा था, उस सुसाइड नोट में बहुत कुछ चौंकाने वाला था। उसमें कैटेगोरिकली लिखा हुआ है कि निगम के बैंक खाते से, महर्षि वाल्मीकि निगम जो है, उस निगम के बैंक खाते से लगभग 187 करोड़ रुपए अनाधिकृत हस्तांतरण, इलीगल शिफ्टिंग हुई है। And there is a rule across the country that the money which is specifically allotted for the welfare of the SC/ST community cannot be diverted. आप बाकी फंड को डाइवर्ट कर सकते हैं, मगर जो एससी एसटी कम्युनिटी के वेलफेयर के लिए जो पैसा है, उस पैसे को कदाचित आप किसी और काम के लिए डाइवर्ट नहीं कर सकते। It is too much of a coincidence, I will say, that Rahul Gandhi goes to America and he declares that हम कभी सत्ता में आएंगे तो हम आरक्षण समाप्त कर सकते हैं, और simultaneously we see that in Karnataka the money which is meant for the welfare of the SC/ST community is diverted and is used for purposes to satisfy the political needs of Congress party's leaders. मुझे तो बोलते हुए भी आश्चर्य लग रहा है और आप सब हैरान परेशान होंगे कि जिस प्रकार की ये नोट सामने आई है, वाल्मीकि, महर्षि वाल्मीकि अनुसूचित जनजाति विकास निगम लिमिटेड के जो पैसों का इस्तेमाल कांग्रेस नेताओं ने न केवल चुनाव में किया, मगर एक लैम्बोर्गिनी गाड़ी भी खरीदी गई है। वन लैम्बोर्गिनी, लैम्बोर्गिनी बोलने से केवल अखिलेश यादव याद आते हैं, ऐसा नहीं है। लैम्बोर्गिनी इन सबके आपस में कनेक्शन है। ये इंडिया अलायंस वाले, I don't know what they have with Lamborghini, one of the highest brands, just imagine SC ST welfare fund से लैम्बोर्गिनी गाड़ी खरीदना। लैम्बोर्गिनी गाड़ी खरीदी गई, फ्लैट बुक किए गए, फ्लैट्स हैव बीन बुक्ड, हवाई टिकट बुक किए गए, निजी। ये कोई एससी एसटी वेलफेयर के लिए हवाई टिकट बुक नहीं किया गया है, निजी, निजी लोगों के लिए हवाई टिकट बुक किए गए, निजी कर्मचारियों को, मैंने किसी को पीएस रखा, किसी को पीए रखा, निजी कर्मचारियों को सैलरी दी गई है और बिजली के बिल का भुगतान किया गया है, वह भी महर्षि वाल्मीकि निगम फंड जो है उसमें से किया गया है। गाड़ियों पर खर्च किया गया। कोई नेता घूमने आया, राहुल गांधी घूमने आए, राहुल गांधी और उनके परिवार के घूमने के लिए उसमें से पैसा खर्च किया गया। आप सोचिए, अगर इस प्रकार से पैसा निगम के फंड से, एससी एसटी के वेलफेयर के फंड से खर्च किया गया है वो, तो इस प्रकार के सीएम को अपनी कुर्सी पर बने रहने का क्या अधिकार है, ये आज हिंदुस्तान की जनता जानना चाहती है।
और आप सभी ने देखा था कि जब पहले भारतीय जनता पार्टी और केवल भारतीय जनता पार्टी ही नहीं, कर्नाटक की जनता और हिंदुस्तान की जनता, when we ask difficult questions out of the Congress party, initially Mister Siddaramaiah and Mister D K Shivakumar, they denied कि नो, we are पाक साफ, हम पाक साफ हैं, हमने इस प्रकार का कोई अन्याय नहीं किया। मगर बाद में later, in fact they conceded on the floor of the house, विधानसभा में उन्होंने ये बात स्वीकार किया कि हां फंड डाइवर्ट हुआ है। तो आप सोच के देखिए, मुदा के चेयरमैन का आज इस्तीफा, ईडी की चार्जशीट जिसमें एक लोकसभा में बेल्लारी में सात लाख लोगों पर पैसा खर्च करना, siddaramaiah जी का यह पेशकश कि मैं जो जमीन लिया हूं, मेरी पत्नी के नाम पे जो मुआवजे पे जमीन आवंटित हुई है, वो जमीन मैं वापस करने के लिए तैयार हूं। और तो और सदन के पटल पर खड़े होकर यह कहना कि हां the money was diverted, does not this reek of an acceptance of the guilt? अगर ये एक्सेप्टेंस ऑफ गिल्ट नहीं है तो और एक्सेप्टेंस ऑफ गिल्ट कैसे होता है? आपने मर्डर किया है, नहीं नहीं नहीं, आप ले लीजिए, चाकू ले लीजिए जी, आप चाकू ले लीजिए, इस पे खून लगे हुए हैं, आप देख लीजिए। So he has submitted the murder weapon, he has submitted the weapon of corruption where the land parcel is to be surrendered, the chairman is resigning. What else do we need as an evidence for Mr. Siddaramaiah to step down? I call upon Mr. Siddaramaiah. Mr. Siddaramaiah, if you have the slightest morality left in you, you should immediately step down. You should not wait for today's sunset. आज सूर्य सूर्यास्त के लिए आपको इंतजार नहीं करना चाहिए, सूर्यास्त से पहले करप्शन का अस्त होना चाहिए। The curtain should be drawn on the present regime of Karnataka even before today's sunset. बंधुगण, ये जो पूरा muda scam और जो महर्षि वाल्मीकि स्कैम चल रहा है, उसमें बी नागेंद्र जो उनके खुद के विधायक है, कांग्रेस पार्टी के मंत्री उस विभाग के रह चुके हैं, महर्षि वाल्मीकि फंड डाइवर्ट जो हुआ है उस विभाग के जो मंत्री रह चुके हैं, आज वो जुडिशियल कस्टडी में है, ही is behind bars, वो जेल के सलाखों पीछे। सोलह केजी सोना, कोई ग्राम में नहीं बोल रहा हूं, केजी केजी किलोग्राम, सोलह केजी सोना और ढाई करोड़ रुपए बरामद हो चुके हैं। सोलह केजी सोना सोचना थोड़ा सा भयावह लगता है। सोलह केजी सोना बरामद हुआ है और ढाई करोड़ रुपए बरामद हुआ है, और उसके बाद भी हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ रही है कि मुख्यमंत्री जी आप सिंहासन छोड़िए। अरे सोलह केजी में तो पूरा का पूरा मुख्यमंत्री जी का सिंहासन वो सोने का बन जाएगा।
फिर भी आप सिंहासन नहीं छोड़ रहे। इस प्रकार की निर्लजता केवल कांग्रेस में ही हो सकती है। जहां तक muda scam का सवाल है, I don't want to be repetitive, but एक नटशेल में आप सभी को पता है कि मुदा के जो चेयरमैन थे, जिनका नाम मारी गौड़ा जी था, उन्होंने आज रिजाइन किया है। और इसके पीछे siddaramaiah जी जब डेप्यूटी सीएम थे, उस समय एक जमीन उनकी धर्मपत्नी श्रीमती पार्वती जी के भाई उनको आवंटित हुई थी मैसूरू के पास एक गांव में। उसके पश्चात जब Karnataka industrial authority development board, उन्होंने यह तय किया कि हम वहां कोई डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट लेके आएंगे और उस लैंड को एक्वायर करेंगे, उसका अधिग्रहण करेंगे, लैंड एक्विजिशन जिसे बोला जाता है। When we will acquire this land, तो एक नियम लाया गया कि उस लैंड के एक्विजिशन के बदले हम शहर में आपको जमीन देंगे, उसके इक्विवेलेंट जमीन देंगे। मगर जो जमीन शहर में दी गई वो कई गुने अधिक थी compare to the cost of the land in the village. तो ये सब तांता बा-, खैर ये तो समझाने वाले सिखाने वाले इनके तो गुरुजी है ही। नेशनल हेराल्ड स्कैम करके 5000 करोड़ रुपए गबन करने वाले, ये सोनिया जी ने ही ट्यूशन दिया होगा, सोनिया जी ने ही ट्यूशन दिया होगा और उसका रिवीजन वाड्रा जी ने ही कराया होगा और राहुल गांधी जी ने एग्जीक्यूट कराया होगा, नहीं तो नहीं हो सकता है। ये सारी बुद्धि, खलू बुद्धि गांधी परिवार में ही मौजूद है। देश की जमीन को कैसे हड़पना है, कौन से हस्ताक्षर कहां करना है, किस प्रकार से लखनऊ में, भोपाल में, दिल्ली में प्राइम प्रॉपर्टी को हड़प के अपने जेब में डालना, 5000 करोड़, सोचिए जरा, 5000 करोड़ ये property, accused number 1, accused number 2 है दोनों मां बेटे, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये सुप्रीम कोर्ट में जो हलफनामा दायर है जिसमें एक्यूज नंबर 1, क्योंकि बार-बार नहीं बोला जाता है सोनिया जी और राहुल जी, तो एक्यूज नंबर 1 हाजिर हो ऐसे बोला जाता है। एक्यूज नंबर 2, तो एक्यूज नंबर 1 सोनिया जी हैं और एक्यूज नंबर 2 राहुल जी हैं। 5000 करोड़ गबन किया हुआ, दोनों बेल पे हैं, दोनों बेल पे हैं इनके गुरुजी, और अभी तक siddaramaiah जेल से बाहर हैं, मगर जरूर जेल जाएंगे। बंधुगण, इस पूरे विषय को लेकर हाई कोर्ट भी गए थे siddaramaiah जी, हाई कोर्ट में करारा तमाचा मिला उनको, और उसके पश्चात फिर भी देखिए कि siddaramaiah जी ने अभी तक इस्तीफा तो दूर, उसकी पेशकश तो दूर, यहां राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं।